ओम शांती चार जन्वरी साकार मुली मीठे बच्चे कदम कदम बाप की श्रीमत पर चलते रहो। एक बाप से ही सुनो तो माया का वार्व नहीं होगा। प्रश्न ओच पद प्राप्ट करने का आधार क्या है। उत्तर ओच पद प्राप्ट करने के लिए बाप के हर डाइरेक्शन पर चलते रहो। बाप का डाइरेक्शन मिला और बच्चों ने माना। दूसरा कोई संकल्प तक भी ना आए। दूसरा इस रोहानी सर्विस में लग जाओ। तुम्हें और कोई की याद नहीं आनी चाहिए। आप मुए मर गई दुन्या तब उच पद मिल सकता है। गीत तुम्हें पा के हमने जहां पा लिया। ओम शान्ती मीठे मीठे रोहानी बच्चों ने यहां गीत सुना। वो है भक्ती मार्क का गाया हुआ। इस समय बाप इसका रहश्य समझाते हैं। बच्चे भी समझते हैं। अब हम बाप से बेहद का वर्सा पा रहे हैं। वह राज्य हमारा कोई छीन न सके। भारत का राज्य बहुतों ने छीना है ना, मुसल्मानों ने छीना, अंग्रेजों ने छीना। वास्तों में पहले तो रावण ने छीना है आसुरी मत पर। यह जो बंदरों का चित्र बनाते हैं। He is no evil, see no evil। इनका भी कोई रहश्य होगा ना, बाप समझाते हैं। एक तरफ है रावण की आसुरी संप्रदाई, जो बाप को नहीं जानते हैं। दूसरी तरफ हो तुम बच्चे। तुम भी पहले नहीं जानते थे। बाप इनके लिए भी सुनाते हैं। कि इसने भी बहुत भक्ति की हैं। इनका यहां है बहुत जन्मों के अंध का जन्म। यहीं पहले पावन थे। अब पतीद बने हैं। इनको मैं जानता हूँ। अभी तुम और किसकी मत सुनो। बाप कहते हैं। मैं तुम बच्चों से बात करता हूँ। हाँ, कभी कोई मित्र संबंधियों आधिक को ले आते हैं, तो थोड़ी बात कर लेता हूँ, पहली बात तो है, पवित्र बनना है, तब ही बुद्धी में धार्ना होगी, यहां के काईदे बहुत कड़े हैं, आगे कहते थे, साथ रोज बच्छी में रहना है, और कोई की आद न आये, न पत्र आदी लिखना है, रहो भल कहां भी, परन्तो सारा देन भठी में रहना पड़े, अभी तो तुम भठी में पढ़कर फिर बहार निकलते हो, कोई तो आश्रिवत सुननती, कथनती, अहो माया, फिर भागनती हो गए, यहा है बड़ी भारी मंजल, बाप का कहना नहीं मानते, बाप कहते है, तुम तो वान प्रस्थी हो, तुम क्यों मुफत में फस पड़े हो, तुम तो इस रूहानी सर्विस में लग जाओ, तुम है और कोई की याद नहीं आनी चाहिए, आप मुए मर गई दुनिया, तब उ मुझपद मिल सकता है, तुम्हारा पुरुशार्थ ही है, नर से नारायन बनने का, कदम कदम बाप के डाइरेक्शन पर चलना पड़े, परन्तु इसमें भी हिम्मत चाहिए, सिर्फ कहने की बात नहीं है, मोहों की रग कम नहीं है, नस्चो मोहा होना है, मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई, हम तो बाबा की शरण लेते हैं, हम विश कभी नहीं देंगे, तुम इश्वर तरफ आते हो तुम माया भी, तुमको छोड़ेगी नहीं, खोप पच्छाडेगी, जैसे वाइद लोग कहते हैं, इस दवाई से पहले सारी बिमारी बाहा निकलेगी, डरना नहीं, यह भी ऐसे हैं, माया खोप सताएगी, वानप्रिस्त अवस्था में भी विकार की संकल्प ले आएंगी, मो उत्पन हो जाएगा, बाबा पहले से ही बता देते हैं, कि यह सब होगा, जहां तक जियेंगे, यह माया की बॉक्सिंग चलती रहे माया भी पहलवान बन, तुमको छोड़ेगी नहीं, यह ज्रामा में नोंद हैं, मैं थोड़े माया को कहूंगा, कि विकल्प न लाओ, बहुत लिखते हैं, बाबा क्रिपा करूं, मैं थोड़े किस पर क्रिपा करूंगा, यहां तो तुमको श्रीमत पर चलना है, परुपा करूं, फिर तो सब महराजा बन जाए, ड्रामा में भी है नहीं, सब धर्म वाले आते हैं, जो और और धर्म में ट्रांसफर हो गए होंगे, वहां निकल आएंगे, यहां सैपलिंग लगता है, इसमें बड़ी महनत है, नए जो आते हैं, तो सिर्फ कहना है, बाप को याद करो, शिव भगवान वाच, कृष्ण कोई भगवान नहीं है, वह तो 84 जन्मों में आते हैं, अनेक मत, अनेक बाते हैं, यह बुद्धी में पूरा धारन करना है, हम पतीत थे, अब बाप कहते हैं, तुम पावन कैसे बनो, कल पहले भी कहा था, माम एकम याद करो, अपने को आत्मा समझ, दे के सब धर्म छोड़, जीते जी मरो, मुझ एक बाप को ही याद करो, मैं सर्व की सदगती करने आया हूँ, भारत वासी ही, ओच बनते हैं, फिर 84 जन्मले नीचे उतरते हैं, बोलो, तुम भारत वासी ही, इन देवी देवताओं की पूजा करते हो, ये कौन है, ये स्वर के मालिक थे न, अभी कहा है, 84 जन्म कौन लेते हैं, सत्युग में तो यही देवी देवताओं थे, अभी फिर इस महा भारत लडाई द्वारा, सब का विनाश होना है, अभी सब पती तमो प्रधान है, मैं भी इनके बहुत जन्मों के अंत में ही आकर प्रवेश करता हूँ, यहाँ पूरा भख्त था, नराएन की पूजा करता था, इनमें ही प्रवेश कर, फिर इनको नराएन बनाता हूँ, अब तुमको भी पुरशार्थ करना है, यह डेटी राजधानी स्थापन हो रही है, माला बनती है न, उपर में है निराकार फुल, फिर मेरू युगल, शिवाबा के नीचे एक दम यहाँ खड़े हैं, जगत पिता ब्रम्हा और जगत अंबा सरस्वती, अभी तुम इस पुरशार्थ से विश्णपुरी के मालिक बनते हो, प्रजा भी तो कहती है न, भारत हमारा है, तुम भी समशते हो, हम विश्व के मालिक हैं, हम राजाई करेंगे, और कोई धर्म होगा ही नहीं, ऐसे नहीं कहेंगे, यहां हमारी राजाई है, और कोई राजाई है नहीं, यहां बहुत है, जो हमारा तुम्हारा चलता है, वहां यह बाते ही नहीं, तो अब बाप समझाते हैं, बच्चे और सब बाते छोड़, माम एकम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे, ऐसे नहीं, कोई सामने बैठ, निस्ठा, योग कराई, द्रिस्टी दे, बाप तो कहते हैं, चलते फिरते बाप को याद करना है, अपना चार्ट रखो, सारे दिन मे कितना याद किया, सविरे ओठ कितना समझ बाप से बाते की, आज बाबा की याद में बैठे, ऐसे ऐसे अपने से महनत करनी है, नालेज तो बुद्धी में है, फिर औरों को भी समझाना है, यहा किसी की बुद्धी में नहीं आता है, कि काम महाशत्रु है, दो चार वर्ष र फिर माया का थपड जोर से लगने से गिर पड़ते हैं, फिर लिखते हैं बाबा, हमने काला मू कर दिया, बाबा लिख देते काला मू करने वाले को बारा मास यहां आने की दरकार नहीं है, तुम बाप से प्रतिग्या कर, फिर भी विकार में गिरे, मेरे पास कभी नहीं आन बड़ी मन्जिल है, बाप आये ही है पतीच से पावन बनाने, बहुत बच्ची शादी कर पवित्र रहते हैं, हाँ किसे बच्ची पर मार पड़ती है, तो उनको बचाने के लिए गंदर्वी विवा कर पवित्र रहते हैं, उसमें भी कोई कोई को तो नाक से माया पकर लेती है, हार खा लेते हैं, स्त्रियां भी बहुत हार खा लेती हैं, बाप कहते हैं, तुम तो सुटपंखा हो, यह सब नाम इस समय के ही है, यहां तो बाबा कोई विकारी को बैचने भी न दे, कदम कदम पर बाप से राई लेनी पड़े, सरेंडर हो जाए, तो फिर बाप कहेंगे, अब ट्रस्टी बनो, राई पर चलते रहो, पोतामिल बताएंगे, तब तो राई देंगे, यहां बड़ी समझने की बाते हैं, तुम भोग, भल लगाओ, परन तुमें खाता नहीं हूँ, मैं तो दाता हूँ, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चो प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाबा को याद प्यार गुद मॉर्निंग और नमस्ते, रातरी क्लास, पंदरा जुन, 68, पास्ट जो हो गया है, उनको रिवाइस करने से, जिनकी कमजोर दिल है, तो उन्हों के दिल की कमजोरी भी रिवाइस हो जाती है, इसलिए बच्चों को ड्रामा के पट्ट जाया गया है, मुख्य फाइदा है ही याद से, याद से ही आयू बड़ी होनी है, ड्रामा को बच्चे समझ जाए, तो कब ख्याल नहो, ड्रामा में इस समय ग्यान सिखने और सिखाने का चल रहा है, फिर पार्ट बंध हो जाएगा, ना बाप का, ना हमारा पार्ट रहेगा ना उनका देने का पार्ट, ना हमारा लेने का पार्ट होगा, तो एक हो जाएगे ना, हमारा पार्ट नई दुन्या में हो जाएगा, बाबा का पार्ट शांती धाम में होगा, पार्ट का रिल भरा हुआ है ना, हमारा प्रारब्ध का पार्ट, बाबा का शांती धाम का पार देने और लेने का पार्ड पुरा हुआ, ड्रामा ही पुरा हुआ, फिर हम राज्यक करने आएंगे, वह पार्ड चेंज होगा, ग्यान स्टाप हो जाएगा, हम वह बन जाएंगे, पार्ड ही पुरा तो बाकी फर्क नहीं रहेगा, बच्चे और बाप का भी पार्ड नहीं रहेगा, यह तो ग्यान को पूरा ले लेते हैं, उनके पास भी कुछ रहता ही नहीं है, न देने वाले पास रहे, न लेने वाले में कमी रही, तो दोनों एक दो की समान हो गए, इसमें विचार सागर मन्थन करने की बुद्धी चाहिए, खास पुरुशार्थ है, याद की यातरा का, बाप बैठ समझाते हैं, सुनाने में तो मोटी बात हो जाती है, बुद्धी में तो सुक्ष्म है न, अंदर में जानते हैं, शिव बाबा का रूप क्या है? समझाने में मोटा रूप हो जाता है बक्ती मार्ग में बड़ा लिंग बना देते है आत्मा है तो छूटी ना यहां है कुदरत कहां तक अंत पाएंगे फिर पिछाडी में बे अंत कह देते बावा ने समझाया है सारा पार्ट आत्मा में भरा हुआ है यह कुदरत है अंत नहीं पाया जा सकता स्रिस्टी चक्र का अंत तो पाते है रचेता और रचना के आदी मद्द अंत को तुम ही जानते हो बाबा नौलिश्फुल है फिर हम भी फुल हो जाएंगे पाने लिए कुछ रहेगा नहीं बाब इसमें प्रवेश कर पढ़ाते हैं वह है बिंदी आत्मा का वा परमात्मा का सक्षातकार होने से खुशी थोड़े ही होती है महरत कर बाब को याद करना है तो विकर्म विनाश होंगे बाब कहते हैं मेरे में ग्यान बंध हो जाएगा तो तेरे में भी बंध हो जाएगा नौलेज ले उच बन जाते हैं सभी कुछ ले लेते हैं फिर भी बाब तो बाब है ना तुम आत्माए आत्मा ही रहेंगे बाब हो कर तो नहीं रहेंगे यह तो ज्ञान है, बाप, बाप है, बच्चे बच्चे है यह सभी विचार सागर मन्थन कर, बीप में जाने की बाते है यह भी जानते है, जाना तो सभी को है सभी चले जाने वाले है, बाकी आत्मा जाकर रहेगी सारी दुन्या ही खत्म होनी है, इसमें नीडर रहना होता है पुरशार्थ करना है, नीडर हो रहने का शरीर आदिका, कोई भी भान ना आवे, उसी अवस्था में जाना है बाप, आप समान बनाते हैं, तुम बच्चे भी आप समान बनाते रहते हो एक बाप की ही याद रहे, ऐसा पुरशार्थ करना है अभी टाइम पड़ा है, या रियरसर तीखी करनी पड़े प्राक्टिस नहीं होगी, तो खड़े हो जाएंगे तांगे थिरकने लग पड़ेगी, और हार्ट फेल अचानक होता रहेगा तमु प्रधान शरीर को हार्ट फेल होने में देरी थोड़े लगते हैं जितना अशरीरी होते जाएंगे, बाप को याद करते रहेंगे, उतना नस्दी काते जाएंगे योग वाले ही नीडर रहेंगे, योग से शक्ती मिलती है, ज्यान से धन मिलता है बच्चों को चाहिए शक्ती, तो शक्ती पाने लिए बाप को याद करते रहो बाबा है अविनाशी सर्जन, वहा कब पेशंट बन न सके अभी बाब कहते हैं, तुम अपनी अविनाशी दवाई करते रहो हम ऐसी संजीवने बुटी देते हैं, जो कब कोई बिमार न पड़े सिर्फ पतीत पावन बाब को याद करते रहो, तो पावन बन जाएंगे देवताएं, सदेव निरोगी पावन है ना, बच्चों को यहां तो निश्य हो गया है हम कल्प कल्प वर्सा लेते हैं, इम मेमोरियल टाइम, बाब आया है, जैसे अभी आया है बाबा जो सिखाते समझाते हैं, यही राज योग हैं, वह गीता आदी सभी भक्ती मार के हैं यह ग्यान मार बाब ही बताते हैं, बाब ही आकर नीचे से उपर उठाते हैं, जो पक्के निश्य बुद्धी हैं, वही माला का दाना बनते हैं बच्चे समझते हैं, भकती करते करते हम नीचे गिरते आये हैं, अभी बाप आकर सच्ची कमाई कराते हैं, लौकिक बाप इतनी कमाई नहीं कराते, जितनी पार लौकिक बाप कराते हैं, अच्छा, बच्चों को गुड नाइट और नमस्ते धार्णा के लिए मुखिसार पहली पॉइंट माया पहलवान बन सामने आएगी उससे डरना नहीं है माया जीत बनना है कदम कदम श्रीमत पर चल अपने उपर आपे ही कृपा करनी है दूसरी पॉइंट बाप को अपना सच्चा सच्चा पोता मिल बताना है ट्रस्टी होकर रहना है चलते फिरते याद का अभ्यास करना है वर्दान अपने स्वरूप द्वारा भक्तों को लाइट के क्राउन का सक्षातकार कराने वाले इस्ट देव भावव विस्तार है जबसे आप बाप के बच्चे बने पवित्रता की प्रतिग्या की तो रीटर्न में लाइट का ताज प्राप्त हो गया इस लाइट के ताज के आगे रत्न जड़ी ताज कुछ भी नहीं है जितना जितना संकल्प, बोल और कर्म में प्योरिटी को धारन करते जाएंगे उतना ये लाइट का क्राउन स्फस्ट होता जाएगा और इस्ट देव के रूप में भक्तों के आगे प्रतिग्ष हो दिजाएंगे स्लोगन सदा बाब दादा की छत्र चाया के अंदर रहो तो विगन विनाशक बन जाएंगे ओम शांती